हाई दोस्तों स्वागत है आपका नतिए टीव में मैं आपका होस्ट अजे और आज आज उसने लाँच कर दिया है Zenfone Go साड़े 4 इंच का second generation smartphone पिछला इसका version last year आए था और अभी ये च्छे colors में available है जिसमें से gold option है red, lemon, yellow, blue, silver, blue जैसे options अविलेबल है मारे पास और जैसरा नाम सजेस्ट करता है साड़े 4 इंच का ये phone है normal display है HD वाली बात नहीं लेकिन normal में भी 450 x 854 का resolution है जो ठीक ठाक दिखाई पड़ता है और इसके साथ ही साथ Godgore Qualcomm का processor है बैटरी 2070 mAh की है खास बात ये है कि इसमें 2 model launch किये गए हैं जिसमें पहले का price है 5299 इसमें आपको 0.3 megapixel camera और पीछ ये 0.3 megapixel front camera और 5 megapixel back camera और इसमें यदि आप 400 रुपे और आट करते हैं तो आपको 2 megapixel का front facing camera मिलेगा और 8 megapixel का rear camera यानि आपका ये वाला model 5,699 रुपे में उपलत हैं अब बात की जाए तो azuz की quality हमेशा अच्छी रही है और यहां पर थोड़ा से compromise है कि इस phone में सिर्फ 1GB RAM है यूजली आजकल जो phones आ रहे हैं budget segment में भी वो 2GB RAM तो दे ही रहे हैं लेकिन अगर आपको थोड़ा लंबी रेस का गोड़ा चाहिए तो थोड़ा सा यहां पर compromise करना पड़ेगा और इसका review में पूरा जल्द ही लाओंगा तो tune रहे हैं का channel पर चलते हैं आगे तो एक app है hotstar online website भी है हमने आपने मेरे matches देखे हैं उस पे world cup के IPL के और भी काफी सारे free content भी मिलता है लेकिन अब उसने एक premium service launch कर दी है एक तो 99 रुपीज पर मन्त के हिसाब से ज book सुने होंगे वैसा ही hotstar आपको provide करेगा तो इस service launch की है Game of Thrones जो भी आप Game of Thrones के fans हैं तो आप uncensored content काफी कुछ explicit scenes या कुछ world scenes जो television पे आते हैं वो series दिखाई जा रही है उसमें से edit कर दिया जाते हैं लेकिन आपको proper content जो है hotstar पे आप 199 रुपे मन्त के हिसाब से मिलेगा तो torrent users तो जादा इसका ध्यान नहीं देंगे लेकिन जो users privacy और फिर content का value करते हैं और original content की तरफ जादा जाते हैं तो आप 200 रुपे देके यह premium content ले सकते हैं hotstar पे और आज की final ख़बर है कि Motorola अपनी smartwatch तो पहले से ही launch कर दी है marketing में Moto 360 के नाम से लेकिन 27 से फिर को Moto 360 sport sports people के लिए या sports enthusiast के लिए launch कर रहा है खासकर price reveal नहीं किया है करीबन करीबन 20,000 तो मानेगा ही इसने में smartwatches अच्छे brand की आजकल जो की है available है और Moto 360 second gen IQ उसका भी pricing 18,000 से 24,000 के बीच में है तो इसका भी 20,000 के करीब होगा इसमें Qualcomm Snapdragon 400 यानी quad core processor होगा और 1.3 inch का इसमें हमें display मिलेगा साथ ही साथ heart tracker, accelerometer और GPS tracker भी होगा तापकी आपका root और आपका distance भी measure कर पाए इसको आप असानी से अपने phone के साथ synchronize कर पाएंगे ताकि सारा data जो भी locked हुआ है जो भी save हुआ हो आपके phone पे आ जाए एक बहतर analysis के लिए और 300 mAh की इसमें battery होगी जो हफते भर तो चल ही जानी चाहिए मेरे हिसाब से और साथ ही साथ ये watch यो की sports इसका main target segment है तो ये waterproof और dust proof तो होगी ही जैसी launch होती है इसका hands on और बाकी सारी चीज़े मैं आपके लिए हाथों ही हाथ ले आँगा तो देखने के लिए शुक्रिया और प्लीज यहांपे subscribe करना मत भूले मिलते हैं कल